फिर वीडियो को सदूब ए लुए अब करने वाले हैं नए के अगे एसे सीज्डियल की काफी लीस्टनों पोस्ट के लिए लिए जूनियर स्टेस्टिकल ऑफिसर जेसोगी जो पोस्ट ऑफिस होती है उसके लिए उसमें सेलेक्टेट केंडिडेट से हम आज बात करने वाले हैं तो हमारे साथ हैं सौरब भिया, इनको मैं सौरब भिया बुलाता हूँ, सौरब सी इनका नाम है ये SSC CGL 2017 से JSO की पोस्ट पे सेलेक्ट हुए थे तो उनसे हम जानेंगे कि JSO की पोस्ट के लिए क्या करना पड़ता है, कौन सा पेपर देना पड़ता है, साथ ही साथ कोस्टिंग कैसे मिलती है, सैलरी कितनी मिलती है, प्रमोशन कितना हो कैसे होता है, कहां जौब लगती है, क्या काम करना होता है, सारी चीजों के बारे में हम में बात करेंगे तो लेट स्टार्ट विद सौरब भीया कैसे हैं आप स्वागत है आपका वीडियो में बढ़िया फाइन थैंक यू तो भीया आप स्सी सीजियल में 2017 में सेलेक्ट हुए थे हैं 17 में जब आप सेलेक्ट हुए थे तो आपकी ओल इंडिया राइंक 111 में जे सबसे पहले बटाइए मुझ्य की जैसे हम फाकी पॉस्ट के प्रवी है इसे की उसमें में पेपर वांदेटें हैं यह पर वन माख चौता है पेपर टू मैठ्स इंगलिश का होता है जो हम देते हैं से ईजल की बाख सारी पोस्ट के लिए पेपर 4 होता है जो डबल की पोस्ट के लिए मड़ीश सेसे बेपर त्रीक पहले जब मैं इसके बारğで कोई नौलज नहीं थी स्टार्टिंग मैंने 2015 में 2015 माक से मैंस लिया 1.25 मार्ट से मिल रचेंगा थ पाईनल सेलेक्शन जयसो की पोड्ट से सिर्फ टेन मार्क से रह गया सेलीक्शन तो उस वक्त मैं दिमाग में पहली बारी ख्यल आ यह तो शयद यह पोडुक और फाईनल सेलक्शन इधर रुका था पॉइपर वन और टु मिला के जो फाइनल मेरिट बनके उसमें तो वहां से मैंने जर्णी स्टार्ट की थी स्टैट्स के लिए प्रॉपर तो अपने सर के चैनल पर मैंने एक इंटर्वी देखा था दीपक भुया का उन्होंने स्टैटिजी स्की बताई थी तो मैंने सबसे पहले तो उनीकी स्टैटिजी से फॉलो करने स्टार्ट किया था तो सबसे पहले स्टार्टिंग की थी उन्होंने बताया तो स्टैट्स के लिए सीवेसी बोर्ड में 11th क्लास की एक बुक आती है आपको वही थाटीन चैटर्स देख लिए उसके लिए सबसे पहले आप वही थाटीन चैटर्स देख लीजै उसके लिए सबसे पहले लए बेसिटी बोर्ड की बुक से पढ़ना इस्टार्ट करिए उसमें सारा आपका बेसिक क्लियर होगा लेकिन इस्टार्टिंग के छे साथ चैप्टर ही बस क्लियर हो पाएंगे जो आपके इस स्थीम आते हैं क्योंकि बात के जो चैप्टर वह ग्रेजिएशन लेवल के हैं तो इन लोगों ने पढ़ी इस्टार्टिक उन्हें सारे टॉपिक तो पता होंगे लेकिन उनकी प्रैक्टिस कैसे करनी हैं से स्थीम कोश्चन से आते हैं उसके लिए दुबारा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी उस बेस पर करनी पड़ेगी कि किस तरीके से ऑब्जेक्टिव प पढ़ा तो उसमें बहुत अच्छे से कॉंसेट्ट दिया था आप फुद पढ़ेंगे ना तो आपको बहुत अच्छा सेलेक्शन हो जाएगा कितने नंबर थे आपकी इस बात मेरे वन फिफ्टी थी थे दोसों में यानि कि चौदा से आप एक सो तिरफन नंबर ले आए सब्सक्राइब करने हैं अच्छा अगर माल लीजे आपने पीटेक में आपने बताया कि थोड़ी बहुत आपने इस पढ़ी हुई थी पर जिसने नहीं पढ़ी है क्या वह कर सकता है जैसे माल लीजे मैंने ब्सक्राइब है और मैंने सिर्फ उतना आता है जितना मैंने हाइज स्कूल में पढ़ा था उसके बाद नहीं आता है तो मुझे कर सकता हूँ हां कोई भी कर सकता है बहुत सारे ऐसे ही जो मतलब बिलकुल पहली बार में आ गया तो सेलेक्ट होके मेरे भी पहली बार की त्यारी थी और मैंने तो सिर्फ पंद्रा दिन पढ़ाई की थी बस यह है कि मेरा पंद्रा दिन इसलिए लगा क्योंकि मुझे पहले से खोड़ी बहुत थी कि ऐसा भी सब्जेक्ट होता है और यससी चीचे रहती है लेकिन जो नया है वो भी एक महिन अगर कायजे से पढ़ ले तो उसका सेलेक्शन इसली हो जाएगा बस पोस्ट होनी चाहिए जैस जिस समय मैंने दिया था एक्जाम तो उस समय जब नोटिफिक्रेशन लेकिन यह एक अच्छी बात है कि मतलब अगर आप बाकी पोस्ट से चूक रहे हो कहीं पर तो फिर इसके थुरू इसके तो नहीं कह सकते लेकिन इसके थुरू आना जैसे बहुत से स्टूडिन होता है ना दो मार्क से रह जाते है उन लोग के लिए यह बहुत अच्छे जैसे जब आपके 40 मार्क से 2016 में और आपका फाइनल सेलेक्शन में रुका था 1.5 मार्क से आपने बताया ठीक है अगर आपको उसमें कोई पोस्ट नहीं मिल रही तो यहां हो सकता है कि आपके एक आपका मौका बन जाए तो यह बात आपकी है आपने इस बता दी इसके बाद मतलब मैं आपको एक बारी फिर से बात को रिपीट कर देता हूं तो आपको जैसो कि अकर तैयरी करने है तो जैसा भीया ने बताया आप आपको समझ आ जाए कि क्या करना है और यह न बताया क्योंकि उन्होंने थोड़ी बहुत वीटेक में पढ़ी हुई थी इसलिए उन्होंने इतना थोड़ा सा बहुर बैतर कर लिया अगर आप भी मैनत करेंगे तो दोसों में 153 अगर आप ले आते हो जितना भी लेंगे अगर आपका बाकियों में स्कोर अच्छा है तो आपको यहां ब्रीफ में जान लिया एक चीज़ और है कि प्रशान रहते हैं इसमें में यह रहता है कि आपका जरूरी नहीं कि ग्रेजुएशन सही आप स्टैक्स से ग्रेजुएशन हो अगर आपके इंट्र में मैस में 60 माक्स हैं या 60 से ज़्यादा तो आप इसके लिए अनराम से लिग बेल हैं पिल्कुल पिल्कुल मतलब यह एक सीदी सी बात है कि अगर आपने ग्रेजुएशन किया है स्टैक्स से तब तो मतलब आप हैं ही अलिजबल तब तो आप प्रो ह माक्स से इंट्र मेडिय किया है कानपुर में पोस्टिंग मिली है और जो कि कानपुर से तो मतलब कानपुर से पास ही पड़ता है तो उतना कोई दिक्कत नहीं है आराम से विकेंड वगरा पर घर आ जाते हैं तो पॉइंट ही है कि कहां पर पोस्टिंग मिलती है ठीक है अच्छा एक चीज पहले हम यह भी जान लें कि यह जो जैसो की पोस्ट है यह आपकी असलियो की मिनिस्ट्री ऑफ स्टेस्टिक्स एंड प्रोग्राइम के राती है तो उसके अंदर आती है इसका हैट पॉस्टिंग आपको कहां मिलती हैं और किस श्राइटेरिया पे पोस्टिम कें हैं अपनिया हर शहर में नियुकु से। हर शहर में तो नहीं आए जैसे आफ जैसे हमारे उपिंज मरू 7 का मोटा है ना तो सरवे के लिए 3-4 सब्सक्राइब करना रहता है कि आपको अपनी लोकेशन डालनी पड़ती प्रिफरेंस वाली कि आप कहां पर पोस्टिंग चाहते हैं झे में भी डाली थी पहली डिल्ली थी क्योंकि इसमें फिंट वाली जाब और नोना डिली डूनों जाब रहती तो मेरे नस्र》 प्रिफरेंस था तो दिल्ली पहली इन जाली थी लेकिन को विट की वज decis Man Nebar प्रिफर की गई तो यूपी में दिया गया अब फत्य पर पास था घर से अच्छा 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 ऑके आपकी रैंक पशी थी वही मैं सुच जो फिर्टवा को मिल जानी चाहिए थी ओके तो दो तरीके की जॉब प्रोफाइल हैं एक है फील पोस्त मिल जाएगी ठीक है जॉब लोकेशन कैसे डिसाइड होता है वो भी रैंक क्या घर पर ही होता है जॉब लोकेशन जैसे हम लोग का जो हम लोगों प्रिफरेंस डाली थी तो उसके साफ से डारेक्ट उन्हों ने जो दी थी वो फते पुरही दी थी तो यह शायद रै पास वाली दे दी गई जी तो बिसिकली अचा ओफिसे क्या इनके लगबग ज्यादा तर शहरों में हैं आफ ज्यादा शहरों में लेकिन फिर भी काफी कवर है मतलब ऑल इंडिया है तो सब कवर है व्योंकि जो सर्वे कह रिया होता सौ से ड्यूर्ट किलिमीटर रखना रह पतेपूर में अपड़ी बात है क्योंकि पतेपूर उसे हिसाब से इतना पुइट शहर या प्रमिनेंट सी नहीं है बड़ फटेपूर में ओफिस है तो इसका मतलब है कि काफी इंटरनल लोकेशन में ओपेसे हैं मेरे साब सो यह तो यह तो हुग है अमारी जॉइनिंग की बात कि आपको इसे साफ से लोकेशन मिल जाती है अच्छा क्या मतलब इसमें भी जो आपके बाखी के कैंडिडेट्स आप बहुत तरह लोगों से कनेक्टेड रहे होंगे ऐसे बच्छे जिनकी एंड में रैंक थी तो क्या उनको मतलब साउथ दॉक्कि बाखी पोस्ट में यह काफी रोना रहता है कि जादा तर में साउथ पोस्टिंग मिल जाती है फिर पच्छे वोम पोस्टिंग के लिए फाई करते रहते हैं तो क्या इसमें भी ऐसा है क्या मतलब आपको सब पोस्टिंग ज्यादा मिलती है इसमें कहा मिलती ही पोस्टिंग ज्यादा है वो कंडिशन स्थ जादा है सिर्फ 50 पोश्टे थी और 59 पोश्टें तो ज्यादा तो थोड़ी दिक्कत होगी इधर का उधर जाएगा उधर का इधर लेकिन जिस तरी के सब्सक्राइब हम लोगे हम लोगे बैस से पहले वाला जो बैस ता 2016 उसमें चैसे शाच्छट कोष्टे भरी गई थी तो उसमें नौर के कई स्टूडेंट्स या बच्चे साउथ में गए तो क्या मानली जो एक बारी साउथ चला गया आपको ट्रांसफर ले सकता है नहीं ले सकता है चैसर हो जाते हैं मतलब छे महीन बाद आप अप्लाई कर सकते टांसर के लिए और आपको रीजन देना पड़ेगा आपका ट्रांसफर हो जाएगा अभी में फ्रेंटों में 2016 जित्ते थे उन्होंने ट्रांसफर लिया बहुत लोग को दिल्ली मिल गया है कि आपको बाद ही आप ट्रांसफर के लिए अप्लाई कर सकते हो आफ्टर सिक्स मन्स ऑनली काफी बड़ी बाद है कर सकते हैं उसके जब मीटिंग होती है चांसर वाली देखने के लिए तो उस समय अगर उनको करना होगा तो उसी वक्त कर देंगे ये काफी अच्छी बात ह आप पोस्टिंग और अगर आप ट्रांसफर नहीं लेना चाहते होंगे तो उसको ट्रांसफर क्या जब लेना पड़ता है या वो कोई भी गुजार सकता है जैसे हमारे ऑफिस में या कहीं पे भी जिनको प्रमोशन होता है उनको दूसरी जगह भेजा जाता है तो अपना प पोस्ट पर अगर प्रमोशन नहीं लेंगे तो इसमें आपकी बेसिक पे कितनी होती है बेसिक प्रमोशन होता है तो अगर आप एक सिटी वाई सिटी जटी पे है तो एक सिटी में टॉटी परसें स्थि एक सीटी में मेरे साब से करीब पच पंट अजार सेलरी बन जाए था हां एक सिटी मतलब जैसे जो बिग लोकेशन वोती है जैसे डेली है ऐखनो वाई में बाकी कानपुर है वाई सिटी में लखनों भी वाई सिटी में है और फतेपुर जहां पोस्टेट है वहाँ जट से उसके साब से आप लोग अपने थोड़ी मैथमेटिक्स लगा के सेलरी कल्कुलेट कर लीजेगा कॉमेंट्स बताइएगा कितनी बन रही है एक सिटी वाई सि समझ सकते हैं तो फिर उस हिसाब से मेरे साब से एक सिटी में आपकी साथ जार तक बन सकते हैं ग्रॉस कि मख अधिम्ग बन राइब करना क्या होता है क्या नौकरी में क्या कान है क्यूंकि इंकम टेक्स में जानते हैं बहीं रेट करना है एक साइस जीस्ट है देखना है आपको या फिर अगर आप वार्वe करना है इन सारी बारे में हमें मोटा मोटी जानकारी है क्या करना होता है तो आपका सब्सक्राइब बहुत तरीकेक होते हैं जैसे सर्वे अर्बन प्रेम सर्वे चलना है और इंडेक्स वाले सर्वे होते हैं सब्सक्राइब करना रहता है तो आप घरगर जाके आप लोगों से पूछते हैं कि उनकी आप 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 पूछते हैं कामदनी कैसी है कि दिक्कते से स्ब्सक्राइब क्या खर्चें ऐसे सारी चीजी वो सारी चीज इधाटें कि हम लोगों को आप करने से कुछेशना के तो आप जेटा कर दे कमistically कि हैं डेकर मोटकिन देखते इतना आ रहा है inflation ही होरा है या किस तरीके इतने पर सेंद लोग मास्क पहन रहें या किस तरीके की इनी का डिपार्टमेंट कराते हैं और उन्हीं के आधार पर ज़ाय बनाती है कि इतने किस तरीके के हमारे देश में जनता है तो हमें किस तरीके की पालीसी मेकंग की जरूरत है तो इसके बिना पॉलिसी मेकिंग मेरे इसाब से गुवर्मेंट के लिए बहुत बड़ा सिर्दर हो जाए कि अगर यह सर्वेज ना कंड़क्ट किया जाए विम्मम यह सरकार के लिए बहुत है और इसमें आप आपको जा जाके सर्वे करना होगी का है तो आप उसमें इटेंडेंस लगाते हैं या फिर सीधे उठाना रहता है तो इसमें लुको तूर बनाना रहता है तो डाके छबारे में तूर निप जाना पड़ता टेते उसके इस पूर लगव हैं वो सब बना ले subsidi सीशे तो आफिस यहाएक हैड युजन ने हो कि आप जाएंगे और बाहर का सर्वे तो आप जा सकते हैं तो आप जहां जाते होंगे वहां रुपने की विविश्था और ट्रेवलिंग अलाउंस आपको रुपने की विविश्था खाने की विविश्था यह सारी से गोवर्मेंट देती है हाँ जैसे रूल होता है कि अगर आप मुख्याले से कित्की दूरी पर जा रहे हैं उसके बाद ही आपको इस्टे का वह अलाव करते हैं जैसे जित्ते भी दूर के सर्वे रहते हैं वहाँ पर आप होटल लगा सकते हैं साड़े साथ सो रुप को होटल का दिया जाता है जिसके बिल्स वगर आपको जमा करने होते हैं बिल्स जमा करने रहते हैं आगे आगे जाके आपको उसका रिंबर्समेंट हो जाता है और डी बारा घंटे से ज्यादा बाहरा है तब इसको भी हंडेट परसंट आठ सो है सत्तर परसंट यह जब आप आठ गंटे से ज्यादा बाहर है अगर पास कही लोकल से थोड़ी दूरी पर है तो फिर पर से उपर से कमा सकते हैं कि अगर आप यह जौब कर रहे हैं और आपकी जो सैलरी है उसमें आपको महीने का 10 से 15,000 इसके वाइट मेंट की तरफ से उपर से कमा सकते हैं निकि जो आपकी सैलरी बनी उसके उपर गोवर्मेंट की तरफ से ही आप 15-15 डिपेंड करता है वो तूर के उपर 15-15-20,000 रुपय तक आप उसमें एडिशनल सैलरी जोड सकते हैं तो इस सैलरी की बात यह होती है जो इस से जोग आपको एक अच्छी खासी सैलरी मिल जाती है अगर आप इस पोस्ट पर है यह तो हो गई सैलरी की बात कर ली बिसिकली आपका काम है सर्वे कंडेक्ट करना और सर्वें अच्छा सर्वे यह जब आपको अपने वहाँ से जाना पड़ता है और वहां हाँ वो मतलब कि अगर जैसे कोई सर्वे बढ़ा है जिसमें आप पार्टनेर साथ जा सकते हैं वैसे अकेली भी जाना रहता है जो थोड़ा सवा आई कि अगर सब्दो करने जाते हैं तो क्या मतलब कई बार लोग रिस्पॉंसिव होते हैं क्या लोग फीज जाते हैं कि नहीं कि यह नहीं बताना हमें कि ने को सारी दो कि दो क्योंने को सबस्क्राइब इस्याया को सब्सक्राइब अहीए कि आपको फिल्ड पे ही रहना पड़ेंगा कि अमरे साब से आपने हो जाता है तो होगी जाता होगा तो नमचेंगे की प्रमोशन का क्या रहता है और में सब्सक्राइब इसमें प्रमोशन जैसे अभी JSO की पोश्ट से प्रमोशन होगा, वो SSO की पोश्ट होगा, Senior Statistical Officer, उनका में काम सर्वे कंड़क्ट करना रहता है, उनके सर्वे, हम लोग के सर्वे से लग रहेंगे, मतलब वहाँ पे अग्रिकल्चर सर्वे, इंडुस्ट्रियल सर्वे, वो सा वी चीज़े रहती है, और JSO जो सर्वे करते हैं, उनका इंस्पेक्शन करना भी काम रहता है, तो उसके बाद क्या प्रमोशन होने में, और सीट अगर खाली है तो ने तो आपको बेग करना पड़ सकते हैं, हर सेंटल गोवर्मेंट में हर पोस्ट का यही है, चाहें एक्सा स्सो के बाद AD की पोश्ट रहती है, असिस्टम डिरेक्टर, उसमें कितना ग्रेट पे हो जाता है, उसमें चववन सो ग्रेट पे रहता है, उसमें चववन सो ग्रेट पे रहता है, मतलब ऑफिसर बोस्ट है फिर वो, यह आई एसस, जो UPSC एग्जाम कराता ना, इंडियन स्ट्रिश्टिकल सर्विसेज, उस से भी जोईनि एडि की पोश्ट पर डायरेक्ट होती है, अतलब और उसके बाद प्रमोशन कहां पर होता है, AD के बाद, AD के बाद मुझे निपता, अच्छा, बेसिकली, आप तो हो, आप कानपुर से थोड़ी दूर पे बोस्टर हैं, फ होते हैं, तो क्या आपको रहने के लिए home quarters वगेरा मिलते हैं, government की तरफ से या HRS से ही काम चलाना पर होता है? Home quarters अब लेबल तो रहते हैं, वो अब लेबल अगर होंगे तो आपको मिल जाएंगे? यह ज लेकिन हैं अगर worked को के बारे में क्या करना रहता हैं कर दिखा पर काम के बात क कां की अगर शूम, परेपार के भारे में बात कर ली को स्चिक पार कर ली और प्रमोशन के बात कर लिए सारी बात है तो i hope this is enough for the, for this कि आपको कैसे जेसो की post के लिए तैयारी कैसे करनी है उस छरूदूंगी है क्या पूस्टिंग होगी कैसे ट्रांसफर होगा कैसे क्या काम होगा सारी बातें आपको आपको Central के बारे में सब कुछ पता लग गया होगा क Oliva को तो वीडियो तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिसे कि नोगोब भी जैसो के बारे में पता लगे तो थैंक यू विया फो जॉइनिंग मी और वेरी ग्रीट देहें थैंक यू सो मुच पर गिविए टाम थैंक यू